Hello and welcome to the studio members. Again आज हमने एशियन पेंट को ट्रेड किया है। इसके लेवल्स और मार्किंग्स वगैरह सारी की सारी हमारी प्री डिफाइंड मार्किंग थी। कल शाम को हमने इसे मार्क करके रखा था और कल शाम की क्लास में हमने इसको डिस्कस किया था अपने स्टूडेंट्स के साथ में। इसका हाई जो था ये मेरे लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट था और अभी जिस एक रेंज से हम इसने इसके अंदर एक शॉर्ट पोजीशन अपनी बनाई है, ये जस्ट हमारा एक सपोर्ट लेवल था। सपोर्ट के पास में हमने एक अपनी कंफर्मेशन का वेट किया और जिस वेट करने के बाद से अपनी कंफर्मेशन के बाद हमने इसके अंदर अपनी एक एंट्री ली। जल्दी से अपनी पोजीशन बुक ओपन कर लेते हैं। Okay, so we are entered and position book perfect. So 2050 quantities हैं हमारी और ऑर्डर बुक इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है लगभग एक हज़ार तीन सौ, एक हज़ार <laughs> आठ सौ रुपये के आसपास का प्रॉफिट चल रहा है। ऑर्डर बुक में देखिए टू फिफ्टी, टू फिफ्टी क्वान्टिटीज़ हैं एंड एग्जीक्यूटेड प्राइस जो हमारा है तीन हज़ार दो सौ चालीस रुपये पंचानवे पैसे पर हमने अपना प्राइस लगाया था। तीन हज़ार दो सौ चालीस पॉइंट पंचानवे पर ही हमको पूरे के पूरे ऑर्डर्स के अंदर मिल गए। तो अब इसके अंदर बारी आती है अपना स्टॉप लॉस लगाने की, तो जल्दी से इसके अंदर हम अपना स्टॉप लॉस लगा देते हैं। स्टॉप लॉस जो हमारा यहाँ पर आया था टोटल आठ रुपये का स्टॉप लॉस था, तो बत्तीस चालीस पॉइंट पंचानवे है। बत्तीस चालीस पॉइंट पंचानवे इसको कैलकुलेट कर लेते हैं एक बार। बत्तीस, बत्तीस चालीस पॉइंट पंचानवे माइनस आठ, सॉरी प्लस, प्लस बत्तीस अड़तालीस पॉइंट पंचानवे। अभी हमारा जो स्टॉप लॉस है वो एट पॉइंट का आया था। पहले हम इसके अंदर स्टॉप लॉस लगाते हैं बत्तीस अड़तालीस पॉइंट पंचानवे, बत्तीस अड़तालीस पॉइंट पंचानवे square of N S C, S L market, बत्तीस अड़तालीस, बत्तीस अड़तालीस पॉइंट पंचानवे एम आई एस मार्केट बत्तीस चालीस बत्तीस अड़तालीस पंचानवे। Perfect, order book clear. Refresh कर लेते हैं इसको। 250 क्वांटिटी का ऑर्डर हमारा स्टॉप लॉस बत्तीस अड़तालीस पंचानवे, ढाई सौ क्वांटिटीज़ के साथ हमने लगा दिया है बत्तीस चालीस पंचानवे पर अपना ऑर्डर हमारा रनिंग है। बहुत इत्मीनान के साथ और पूरे रिलैक्स मूड के साथ ट्रेड करना होता है। अगर हम इसके अंदर हड़बड़ी करेंगे या जल्दी कर लेते जल्दी कर लेते वरना ऑर्डर निकल जाएगा, फिर जल्दी लगा लेते वरना स्टॉप लॉस हिट हो जाएगा, बहुत इत्मीनान के साथ काम करना होता है, तभी लंबे समय तक आप सर्वाइव कर पाओगे। तो बिल्कुल रिलैक्स मूड के साथ जब कभी भी आप परेशान हो, ऐसा कहा जाता है कि जब कभी भी आप परेशान हो तो उस दिन ट्रेड ना ही करो तो बेहतर है। अब वन बाय वन हम इसके ऊपर डिस्कशन करेंगे हमारा higher and lower time frame को, क्योंकि बहुत ईजी है। एंड आज जस्ट हम इसको अब से जितने भी ट्रेड हम एग्जीक्यूट करेंगे, आई थिंक दो इंपॉर्टेंट मार्किंग मार्किंग्स हम अपने पास रखेंगे, एक रेजिस्टेंस की और एक सपोर्ट की। सो रेजिस्टेंस हमको सिंपली वहाँ से शॉर्ट करना होगा और सपोर्ट से हमें बाई करना होगा। तो जब भी हम प्राइसेस को शॉर्ट करेंगे, अब जैसे ये वाली रेंज है हमारी 2340.95, ये हमारे लिए एक रेजिस्टेंस पॉइंट है। अभी रेजिस्टेंस पॉइंट से हम हमेशा शॉर्ट करेंगे, जैसे हमको यहाँ पर कंफर्मेशन मिलेगी एक छोटा सा स्टॉप लॉस लगाएंगे और नेक्स्ट सपोर्ट लेवल के लिए हम इसके अंदर जाने की कोशिश करेंगे। अभी इसके अंदर सपोर्ट्स लेवल हमको जो नज़र आते हैं वो वन टू ये थ्री, ये सपोर्ट लेवल हमको नज़र आ रहे हैं। एक्चुअली 3186.65 या ओके, ये वाले पॉइंट्स हमारे लिए हमारे सपोर्ट पॉइंट्स हैं। अभी प्राइजेस के अंदर हाई से यानी कि रेजिस्टेंस पॉइंट से हमको इसे शॉर्ट करना है और सपोर्ट पॉइंट तक लेकर के आना है। बेसिक चीज़ क्या है, हायर टाइम फ्रेम पर गए, हमें देखना है कि प्राइजेस में कौन से ऐसे मूवमेंट्स हैं कि जहां से प्राइस ने गिरने की कोशिश की या तो फिर अप साइड में जाने की कोशिश की। यहाँ पर अगर हम अपनी एक रेंज ड्रॉ कर देंगे तो आपको सिंपली नज़र आ जाएगा, नेकेड आई से भी आप देख सकते हो कि ये वाली जो रेंज है ये इसके लिए एक सपोर्ट पॉइंट है। प्राइजेस ने मॉर्निंग में ही क्या किया कि अपने सपोर्ट्स को ब्रेक किया है डाउन साइड की तरफ। सो अब हम इसके अंदर क्या करेंगे, क्योंकि सपोर्ट्स ब्रेक हुए हैं और प्राइजेस के जो सेंटिमेंट्स हैं निफ्टी को भी देख करके हमको ऐसा लग रहा है कि निफ्टी भी आज डाउन साइड की तरफ गिर सकती है। सो सिंपली हम इसके अंदर डाउन साइड की तरफ जाने की कोशिश करेंगे। कोई हार्ड एनालिसिस नहीं है, ईजी है, बस जस्ट इसके अंदर आप मनी इसके अंदर आप मनी मैनेजमेंट फॉलो कर दीजिए, थोड़ा सा टेक्निकल एनालिसिस लगा दीजिए, परफेक्ट हो जाओगे। हायर टाइम फ्रेम पर यहाँ से प्राइस आपका अप साइड की तरफ गया था, बहुत सिंपल समझने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ से प्राइस आपका अप साइड की तरफ गया, ये एक डाउन अप, वापस देखिए प्राइस डाउन साइड की तरफ आया ना, और ये वाले इसके अपने एक रेजिस्टेंस पॉइंट थे। और भी अच्छे से इसको समझ लेते हैं, वॉल्यूम्स को हाइड करते हैं थोड़ी देर के लिए। यहाँ कहीं इसका लो लगा था, लो के बाद में ये हाई, हाई से अगेन ये देखिए लो लगा और लो के बाद में प्राइस अपना अप साइड की तरफ चला गया। अप साइड की तरफ जाने के बाद देखिए वापस प्राइस यहाँ से डाउन साइड की तरफ गिर गया, यानी कि प्राइस जो हमारा अप साइड की तरफ गया था तो बीच में जो हर्डल्स लिए गए थे वो ये वाले पॉइंट्स थे। अगर हम इसका लो मार्क कर लेंगे ना तो आज प्राइस ने एग्जैक्ट सेम लेवल से रजिस्ट किया है प्राइस को। और जिस एक पॉइंट से यानी कि जो रेजिस्टेंस लेवल हमने आपसे कहा ना कि जिससे किसी रेजिस्टेंस पॉइंट से हमको गिराना होता है, शॉर्ट करना होता है, सपोर्ट से खरीदना होता है, सिंपल सी चीज़ है। तो हमने यहाँ पर अपने सपोर्ट पॉइंट से प्राइजेस को देखा कि हमारे सपोर्ट पॉइंट पर प्राइस है और इन सपोर्ट्स को प्रोटेक्ट करने की कोशिश कर रहा है। इसका कलर थोड़ा सा ब्राउनिश कर देते हैं, ओके। और लोअर टाइम फ्रेम पर जाते हैं, लोअर टाइम फ्रेम पर इसको देखते हैं कि क्या मोमेंटम से यहाँ पर प्राइस हमको दिखा रहा है। अभी हम इसको कर देते हैं फाइव मिनट्स पर, ओके। सो इस जगह पर देखिए कि प्राइस ने 915 पर हमें यहाँ पर ओपनिंग दी है ना, 915 पर ओपनिंग दी और 915 के हाइस को ही प्रोटेक्ट करने लगा।
एक लो लगाया, हाई लगा, वापस देखिए प्राइस ने यहाँ पर आ गया, प्राइस हमारा इस वाले रेंज पर आ गया। हमें जो शॉर्ट करना था अपनी इस रेंज के नीचे शॉर्ट करना था, बिकॉज इस रेंज के नीचे ही हमारे पास कंफर्मेशन थी कि हम शॉर्ट कर सकते हैं। ओके, सो दैट्स वाई हमने 3240.95 पर प्राइस के आ जाने को इस रेंज को ब्रेक कर देने का वेट किया और इसके बाद जो हमें स्टॉप लॉसेस अपने दिखाई पड़े वो जस्ट एट रुपीज़ के हमने स्टॉप लॉस रखे 3248.95 के। ये हमारा स्टॉप लॉस पॉइंट बना। रेजिस्टेंस से प्राइस गिर रहा है, एक कंफर्मेशन, यहाँ से हमने प्राइस को शॉर्ट किया और नेक्स्ट लेवल हमारा टारगेट पॉइंट है। ओके, 3183.50। सो सिंपल है। ओके, थोड़ा सा आप इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस होकर के काम कर दोगे ना, बहुत सिंपल है। सो, अब <laughs> टारगेट्स डिसाइडेड है हमारे, एंट्री डिसाइडेड है, स्टॉप लॉसेस हमने अपने पुट कर दिए हैं इसके अंदर। सो, अब हमारा काम है सिर्फ और सिर्फ वेट करने का। ओके, सो 2500 क्वान्टिटीज़ हमारी शॉर्ट है, एक हज़ार, एक हज़ार तीन सौ, तेरह सौ रुपये के आसपास का हमारा प्रॉफिट चल रहा है, ग्यारह सौ रुपये का। ओके, सो कोई भी बड़ी मोमेंटम इसके अंदर होती है, कुछ भी ऐसा एक्शन होता है जो कि समझाने वाला है, आप लोगों के साथ शेयर करने वाला है, तो उसको ज़रूर से ज़रूर हम आपके साथ शेयर करेंगे। ओके, बाकी अगर इस वीडियो से आप कुछ सीखते हो, कुछ समझ में आता है, सो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। कुछ भी अगर आपके डाउट हैं, क्वेश्चन हो, तो आप कमेंट कर सकते हो। पूरी कोशिश हम करते हैं कि आपके सभी कमेंट्स का रिप्लाई करें। सो मेंबर्स, एक चीज़ यहाँ पर आप देखने की कोशिश कीजिए, एक ये ट्रेंड है, इस ट्रेंड को निफ्टी ने डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया। इसको और भी ज़्यादा कंफर्मेशंस के साथ अगर हमें देखना है तो हम क्या कर सकते हैं, सिंपली फ्यूचर का चार्ट ओपन करके हम वहाँ पर वॉल्यूम्स की कंफर्मेशंस ले लेंगे, बिकॉज वॉल्यूम्स बहुत ज़्यादा मैटर करती हैं जब हम किसी भी प्राइस को रीड करना चाहते हैं या फिर उसके एक्शंस को समझना चाहते हैं। यहाँ पर भी देखिए कि प्राइजेस ने अपने लोस को, अपने इस ट्रेंड को डाउन साइड की तरफ ब्रेक किया है और वॉल्यूम्स ब्रेकआउट के साथ इसको ब्रेक किया गया है, जिसकी वजह से होगा क्या कि जो नेक्स्ट सपोर्ट लेवल है, प्राइस कोशिश करेगा अपने नेक्स्ट सपोर्ट लेवल तक आने की। अब जिस स्टॉक को हम ट्रेड कर रहे हैं एशियन पेंट, एशियन पेंट्स में भी देखिए क्या हुआ कि प्राइजेस ने अपने लोज को ब्रेक किया, हाई पर गया रिट्रेसमेंट पर। यहाँ पर एक चीज़ समझाने देखने वाली है कि देखिए जो अपनी काउंटिंग थी स्टॉप लॉस को काउंट करने की, जिसको देख करके हमने अपने स्टॉप लॉस रखे थे, ये कितने सही साबित होते हैं। 3248.95 पर, और ये जो हाई हमारा लगा है three, three two four seven point eighty five का, दो रुपये से हमारा स्टॉप लॉस हिट होते होते रह गया। सो ये किसी तरह का कुछ मैजिक वगैरह नहीं है, सिंपली लॉजिक्स हमने इसके अंदर अपने पुटअप किए। कुछ एक रेजिस्टेंस पॉइंट ढूंढे कि अगर प्राइस को अप साइड की तरफ जाना है तो अपने इन स्विंग्स को ब्रेक करते हुए प्राइस अप साइड की तरफ जाएगा। तो सबसे अच्छा रास्ता क्या है स्टॉप लॉस लगाने का, कि हम अपने इन स्विंग्स के ऊपर में स्टॉप लॉस लगा दें। अगर प्राइस जाना होगा ऊपर तो ये अपने रेजिस्टेंस को ब्रेक करेगा और फिर तो ये ऊपर ही निकल जाएगा। और अगर इसको अप साइड की तरफ नहीं जाना तो अपने रेजिस्टेंस को प्रोटेक्ट करता हुआ प्राइस डाउन साइड की तरफ। सेम चीज़ देखिए हमको यहाँ पर देखने को मिली, स्टॉप लॉस हमारा सेफ है और अभी निफ्टी अपने लोज को ब्रेक करे और यहाँ पर देखिए प्राइस ने अपने जो स्विंग्स लगाए हैं, मॉर्निंग में जो स्विंग लगे हुए हैं, यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा साइडवेज रही और बाद में इसको विद वॉल्यूम डाउन साइड की तरफ ब्रेकआउट कर दिया गया और अभी ये रिट्रेसमेंट है। अगर प्राइस यहाँ से सीधे डाउन साइड की तरफ गिरती है और अगर इसने एक रैली स्टार्ट की तो एक अच्छी खासी रैली हमको एशियन पेंट के अंदर देखने को मिल सकती है। वेट करेंगे हम कि इस किसी अच्छे मोमेंटम का। फिलहाल अभी तक भी जो मोमेंटम्स हुए हैं ख़राब नहीं हैं और कल की ये वाली जो इंपॉर्टेंट कैंडल है प्राइस ने इसकी रेंज के अंदर एंट्री ले ली है। सो अब जो हमको इसको डाउन साइड की तरफ अगर प्राइस गिरता है तो 3208.50 यहाँ तक भी प्राइस गिर सकता है। इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट है लगभग थ्री थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है, क्योंकि मार्केट पूरी तरह से हमारे जो स्टॉक्स हैं, निफ्टी तो रन कर रही है बट स्टॉक्स मूवमेंट नहीं दे पा रहे हैं जिस मूवमेंट की हमें एक्सपेक्टेशन है। सो साइडवेज रहती है मार्केट, फिर थोड़ा सा मूव डाउन साइड की तरफ या फिर अप साइड की तरफ आ जाता है, जिस वजह से काफ़ी ज़्यादा पेशेंस का काम हो जाता है हमें दिन भर के लिए स्टॉक्स को होल्ड करना। बट अगर स्टॉप लॉस हमारा सही है तो हम इसको होल्ड कर सकते हैं और बेफिक्र कर सकते हैं। सो फेयरलेस कंडीशन में हम अभी अपने स्टॉप लॉसेस को ले करके बैठे हुए हैं, देखते हैं किसी कोई अच्छा मोमेंटम होता है तो हम आपको इन्फॉर्म करते हैं। मेंबर्स, एशियन पेंट्स के अंदर अगर हम देखें तो कोई बहुत बड़ा मोमेंटम जिसकी एक्सपेक्टेशन हमको थी उस तरह का मोमेंटम हुआ नहीं। लाइक कि जिस तरह से हमको रिलायंस के अंदर मोमेंटम देखने को मिले, या फिर आप शोभा टेक को देख सकते हैं, शोभा टेक को हम देख रहे थे बट इसके अंदर जो वॉल्यूम्स थी उनके कुछ कंफर्मेशंस हमारे पास नहीं थी और जितनी वॉल्यूम्स की डिमांड होती है और आज शोभा टेक के अंदर उतनी वॉल्यूम्स नहीं आई थी, जिस वजह से हमने शोभा टेक को ट्रेड करने से थोड़ा सा अपने आप को रोक लिया था। बट शोभा टेक ने भी अच्छा मोमेंटम हमको दिया, रिलायंस ने भी अच्छा मोमेंटम दिया और अब <laughs> हमने एशियन पेंट के अंदर एंट्री ली थी। बहुत बुरा मोमेंटम नहीं है, अच्छा मोमेंटम एशियन पेंट्स का भी है, बट अपनी एक्सपेक्टेशन के अकॉर्डिंग एशियन पेंट्स के मोमेंटम्स नहीं हैं। पूरे दिन मार्केट हमारी साइडवेज रही है और साइडवेज मोमेंटम होने के बाद देखिए अभी जस्ट इसके अंदर थोड़ा सा मूवमेंट हमको महसूस हो रहा है, फील हो रहा है कि इसके अंदर जो मोमेंटम्स हैं मे बी चांस है एक या दो कैंडल्स में हमको एक अच्छे मोमेंटम्स एशियन पेंट शो कर देता है, बट इसके चांसेस भी अब कम ही लग रहे हैं क्योंकि अब समय नहीं बचा हुआ है। दो बजकर अड़तालीस मिनट हो चुके हैं और ये वाली कैंडल अपनी देखिए टू फोर्टी नाइन हो रहा है, दो बजकर उनचास मिनट हो चुके हैं और इस वक्त का जो अपना प्रॉफिट चल रहा है एशियन पेंट्स के अंदर का लगभग सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का प्रॉफिट है, यानी कि one issue through one issue three के आसपास हमारा जो रेशियो वो चल रहा है। कोई बात नहीं, इसको देखते हैं, अगर मोमेंटम्स एशियन पेंट्स के अंदर होते हैं तो अच्छी बात है, हमें एक अच्छा आ रहा रेशियो देखने को मिलेगा। मे बी चांस है वन टू फोर तक भी अगर हम पहुंच जाए तो बहुत अच्छी बात है, क्योंकि मार्केट पूरी तरह से साइडवेज रही है, कोई अच्छे मोमेंटम्स को शो नहीं कर पाया है एशियन पेंट। ओके, सो देखते हैं अब एट दी एंड लास्ट में इसके अंदर क्या होता है। सो थ्रू तो आ रहा है और सेलर्स भी आ रहे हैं, वॉल्यूम्स भी ठीक ठाक ही आ रही हैं।
अब इसके आगे हम यहाँ से निकलने की कोशिश करेंगे। सो प्रॉफिट्स लगभग सेवन थाउजेंड रुपीज़ के आसपास के हमारे चल रहे हैं। अच्छा गिर रहा है मार्केट नीचे। सो Traders, नॉर्मल मार्केट अब क्लोज हो चुकी है और अपनी पोजीशन यहाँ पर रनिंग है इस वक्त। ओवरऑल जो हमको इस वक्त का प्रॉफिट चल रहा है छः हज़ार सात छः हज़ार सात सौ रुपये के आसपास का है। एंड ऑर्डर बुक में देखिए ढाई सौ क्वान्टिटीज़ टोटल दो दो सौ पचास क्वान्टिटीज़ के साथ हमारी जो शॉर्ट पोजीशन है ये कंटिन्यू है। अब अगर हम यहाँ से बाहर निकलना चाहते तो हम बाहर नहीं निकल सकते बिकॉज नॉर्मल मार्केट अब क्लोज हो चुकी है। सो इसका एक ही मतलब है कि हमें ब्रोकर के निकालने का वेट करना होगा। तो जब जिस भी प्राइस में हमें ब्रोकर यहाँ से बाहर निकालेगा हमें <laughs> वहीं से अपना सेलिंग प्राइस मिलेगा। सो, अब ओवरऑल हमको वेट करना होगा और वेट करते हैं कि ब्रोकर की तरफ से हमें कौन सा प्राइस मिलता है। सो, ये जो एक कंडीशन होती है ना, ये काफ़ी <laughs> एक तरह से इंजॉयबल इंजॉयबल भी होती है। इंजॉयबल तब होती जब आप प्रॉफिट में होते हो, लेकिन जब आप लॉस में होते हो तो यही एक कंडीशन होती है जब आप बहुत पैनिक सिचुएशन में हो जाते हो। सो, मेरे लिए कोई पैनिक सिचुएशन नहीं है, जो भी हमको मिलेगा। आई थिंक अगर हम इस ग्रीन वाली लाइन पर भी निकलते तो काफ़ी अच्छा रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो हमको यहाँ से देखने को मिल सकता है। सो, हम वेट करेंगे और इसी उम्मीद के साथ कि अच्छा रेशियो हमको आज के दिन देखने को मिलेगा। अच्छा उतना ही कहेंगे बिकॉज़ जो प्रॉफिट है अपना वो लगभग सिक्स थाउजेंड रुपीज़ के आसपास का चल रहा है, वन इशू थ्री है। वेट करते हैं, देखते हैं क्या प्राइस मिलता है हमको। अगर इस वाली रेंज के नीचे प्राइस निकलता है तो बहुत अच्छा मोमेंटम में देखने को मिलेगा, काफ़ी अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। बट यहाँ से अपसाइड की तरफ बाउंस भी मार सकता है और पोजीशंस अभी भी रनिंग है अपनी सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड से। वॉल्यूम्स तो आई हैं बट प्राइस अगर डाउन साइड की तरफ निकलता है तो अच्छा मोमेंटम देखने को मिलेगा। वेट कर रहे हैं हम। निकलने से पहले अगर हमें तीन बजकर तेरह मिनट हो चुका है, अभी भी हम बने हुए हैं इसके अंदर। Six thousand nine hundred, perfect, very good. So momentums भी अच्छे आ, उस लेवल पर नहीं पहुंचा प्राइस, ओ सॉरी, उस लेवल पर प्राइस नहीं पहुंचा और प्राइस हमको मिला six thousand eight hundred and fifty rupees पर हम यहाँ से बाहर हुए हैं। और ऑर्डर बुक में देख लेते हैं, कैंसिल्ड स्टॉप लॉस ऑर्डर तीन हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये पंचानवे पैसे का, तीन हज़ार दो सौ अड़तालीस रुपये पंचानवे पैसे का अपना स्टॉप लॉस ऑर्डर है, कैंसिल हो चुका है पूरी तरह से। इसको एक बार रिफ्रेश कर लेते हैं, परफेक्ट। और तीन हज़ार दो सौ चालीस पॉइंट पंचानवे पर हमने शॉर्ट किया था और जो हम निकले हैं मार्केट प्राइस पर निकले हैं और एग्जीक्यूटेड एग्जीक्यूट जो है प्राइस हमारा बत्तीस सौ तेरह रुपये उनहत्तर पैसे पर हमारा प्राइस एग्जीक्यूट हुआ है, बत्तीस सौ तेरह पॉइंट सत्तर, बत्तीस तेरह सत्तर।
बत्तीस तेरह पॉइंट सत्तर। परफेक्ट। अभी मार्केट देखिए वहाँ से डाउन साइड की तरफ जा रही है। <laughs> फ़िलहाल कोई बात नहीं, मार्केट में ये सब चलता रहता है, sideways market रहती है, कोई कुछ नहीं कर सकता। ओके, सो एशियन पेंट का हमारा ट्रेड यही था। आई थिंक एंजॉय किया होगा आपने काफ़ी सारा। सो, अब हम मिलते हैं अपने नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन में। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में शेयर कीजिए। वीडियो के ऊपर आप कमेंट कीजिए, आपके कमेंट और लाइक से क्या होता है कि हमें थोड़ा सा अप्रिसिएशन मिलता है। जो भी कॉन्सेप्ट्स हम आपको समझा रहे हैं, समझाना चाहते हैं, इन फ्यूचर भी अगर हम समझाएंगे तो और भी अच्छी तरह से हम समझा सकेंगे। ऐसी अंदर से हमारे, अगर आपका, अगर आप वीडियो को लाइक और कमेंट करोगे तो अंदर से अप्रिसिएशन मिलता है। सो, हमें सपोर्ट कीजिए आप अपने कमेंट्स और लाइक से। एंड एशियन पेंट को चलने देते हैं और अब हम लोग मिलते हैं कल के सेशन में। सो, तब तक के लिए thank you, good bye and we will meet again. Good bye.